नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड कमल नंदलाल आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ पर astro तक पर। astro तक एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपके जीवन को सरल, सुखम और सफल बनाता है और उसका प्रयास निरंतर जारी रखे हुए है। आज वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ में एक बहुत विशेष टॉपिक, बहुत आम टॉपिक और बहुत काम का टॉपिक उन लोगों के लिए जो शादीशुदा हैं। और टॉपिक है, जब पति पत्नी में होने लगे तकरार तो समझ लीजिए घर में हो गया है कोई वास्तु दोष। जी हाँ, आम चलते चलते अगर पति पत्नी के बीच में झगड़ा होना शुरू हो जाए, आपसी मतभेद होना शुरू हो जाए, ये जो दो पहियों पर चलने वाली गाड़ी है जिसे हम विवाह कहते हैं, दाम्पत्य कहते हैं, रिलेशनशिप कहते हैं, मैरिज कहते हैं, अगर इसमें प्रॉब्लम आने लगे तो समझ जाइए कहीं ना कहीं आपसे चूक हुई है, कहीं ना कहीं घर का वास्तु दोष बिगड़ा हुआ है और आपके सुखी दाम्पत्य जीवन को, आपकी हैप्पी मैरिड लाइफ में कहीं ना कहीं दरार आने का संकेत आ चुका है। तो ये स्थिति है सावधान होने की, ये स्थिति है अलर्ट होने की। समझ लीजिए कैसे। दाम्पत्य संबंध काल पुरुष थ्योरी और वास्तु पुरुष थ्योरी के अनुसार तीन प्लैनेट्स पर डिपेंड करते हैं। स्त्री के केस में बृहस्पति जो पति का कारक होता है, मेल के केस में शुक्र जो पत्नी या गर्लफ्रेंड का कारक होता है, स्त्री के केस में बृहस्पति जो पति या बॉयफ्रेंड का कारक है, फीमेल के केस, मेल के केस में शुक्र जो गर्लफ्रेंड या पत्नी का कारक है, मार्स जो आपकी कुंडली के अंदर फिजिकल अट्रैक्शन और सेक्सुअल अट्रैक्शन का कारण है, सात बसात के अंदर आपकी बौद्धिक स्तर से बुध जो आपके बुद्धि में खिन्नता पैदा करता है और ब्रीच इन रिलेशनशिप में मंगल को काट देता है, वो प्लैनेट है बुध। अगर इन चार डायरेक्शंस में आपके घर में कहीं कोई दिक्कत है तो समझ लीजिए कि आपकी मैरिज भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि लोग अब फ्लैट्स में रहना शुरू कर गए हैं। तो आप ये देखिए कि जब भी लोगों ने फ्लैट्स में रहना शुरू किया है, डाइवोर्स की रेट परसेंटेज दिन प्रति दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। शादी खतरे में, कैसे सुधारें इसे? फ्लैट हम बदल नहीं सकते, इंडिविजुअल मकान मेट्रोस में हम अफोर्ड नहीं कर सकते, एक मिडिल क्लास फैमिली तो बिल्कुल नहीं कर सकती। क्या बदलाव करें अपने घर में ऐसा कि आपके घर का वास्तु दोष सुधर जाए और आपके जीवन में जो वास्तु दोष समाहित हो गया है उससे आपको छुटकारा मिल जाए। वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ का उद्देश्य यही है कि आपके जीवन को बहुत छोटे तरीके से सिंप्लीफाई कर देता है। बात करते हैं हम कौन से डायरेक्शन में क्या प्रॉब्लम। अगर आपके घर में साउथ डायरेक्शन के अंदर पानी का कोई स्थान है तो आपके यहाँ पर डाइवोर्स होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। अगर आपके कुंडली में अगर आप मांगलिक हैं और आपने मांगलिक दोष का निवारण नहीं कराया है और आपकी साउथ डायरेक्शन में कहीं कोई प्रॉब्लम है तो ये डिस्प्यूट हाथापाई पर भी आ सकते हैं, ये डिस्प्यूट एक दूसरे को मारने की कोशिश पर भी आ सकते हैं और एटलीस्ट फिजिकल असॉल्ट की कंडीशन आ सकती है। तो उसके लिए साउथ डायरेक्शन को ठीक करना बहुत ज़रूरी है। मैं सलाह दूंगा उन लोगों को जो इस तरीके के दोष से पीड़ित हैं और साउथ डायरेक्शन के अंदर उनके प्रॉब्लम है, तो कोशिश ये करें कि घर के बाहर की तरफ साउथ डायरेक्शन के अंदर एक ट्रायंगल त्रिकोण बनवाएं ऑरेंज कलर का। आप किसी भी पेंटर से मंगा सकते हैं और इसका आप चाहें तो एक पोस्टर लगवा लें, आप एक स्टिकर लगवा लें ऑरेंज कलर का, थोड़ा सा बड़ा जो विजिबल हो, ट्रायंगल कलर का ऑरेंज रंग का एक ट्रायंगल जो स्टिकर हो, और उस पर आप एक शब्द लिखें, हिंदी का ही शब्द, ब्लैक कलर से क्रीम, आप चाहे इसे मार्कर से लिखें, और वहां पर छोटा सा एक जरूर काम करें, रोज एक दीपक, तीन मुखी दीपक जरूर लगाएं। बात करते हैं हम शुक्र की डायरेक्शन की, साउथ ईस्ट की। अगर आपके कुंडली में और शुक्र खराब है और सात बसात के अंदर अगर आपके घर की साउथ ईस्ट डायरेक्शन बिगड़ी हुई है तो ये समझ लीजिए कि आपकी जो गर्लफ्रेंड है या आपकी जो वाइफ है उसका इंटरेस्ट आप पे से खत्म हो गया। ये मेल्स के लिए है। तो आपको क्या करना है, आपको घर के साउथ ईस्ट डायरेक्शन के अंदर हो सके तो गुलाबी पेंट कराना है। अगर आप वो नहीं करा सकते हैं तो एटलीस्ट 12 जिरकॉन, यानी कि जो अमेरिकन डायमंड होते हैं, नकली हीरे, वो आपको पानी की बॉटल में, कांच की बॉटल में थोड़ा सा गंगा जल और बाकी उसको पानी से भर लीजिए, 12 जिरकॉन के पीसेस उसके अंदर डाल के उसको एयर टाइट करके घर की साउथ ईस्ट डायरेक्शन में छुपा के रख दीजिए। आपकी जो प्रॉब्लम आ रही है गर्लफ्रेंड या वाइफ से, वो दूर हो जाएगी। अगर आपका हस्बैंड या आपका बॉयफ्रेंड कहीं कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है आपके लिए और आपके साथ में कंपैटिबिलिटी इश्यूज नहीं बन पा रहे हैं, तो ऐसी लड़कियों को क्या करना चाहिए, घर की नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन का वास्तु चेक करना चाहिए और वहां पर आपको एटलीस्ट राधा और कृष्ण का एक काफी अच्छा झूला झूलते हुए जो है एक पिक्चर आपको लगाना चाहिए। और कोशिश ये कीजिए कि इस डायरेक्शन के अंदर आप जो उसकी सजावट करें वो पीले या गोल्डन फ्रेम में करें, ये जरूर करें आप। Last and not the least, अगर आपकी कुंडली में बुध खराब है और आपको लगता है कि कुछ हमारे में बौद्धिक स्तर पर मतभेद हैं लड़के और लड़की के बीच में या हस्बैंड और वाइफ के बीच में, और डाइवोर्स जैसी कंडीशन आ रही है, तो एक बहुत सीधा और सिंपल सा उपाय यह है कि आप अपने घर की तुलसी को चेक कीजिए। कहीं आपके घर की तुलसी तो जल नहीं गई है, कहीं तुलसी खराब तो नहीं हो गई है। अगर ऐसा है तो घर में तुलसी का पौधा चेंज कीजिए। अगर आप हिंदू रिलीजन को नहीं भी मानते हैं और तुलसी को नहीं भी रखना चाहते हैं तो एक मनी प्लांट का पौधा कांच की बोतल में, ग्रीन ग्लास की बोतल में, बड़ी अच्छी बॉटल्स बाजार में मिल जाती हैं, ग्रीन ग्लास की बोतल में मनी प्लांट का पौधा घर की नॉर्थ डायरेक्शन के अंदर प्लेस कर दें, लेकिन उसको झूलता हुआ प्लेस करें, किसी जगह लटका दें उसको, और उसका पानी लगभग महीने में महीने बुधवार के दिन बदलते रहें। तो फ्रेंड्स, ये है आज का स्पेशल उपाय, और मैं आपको एक स्पेशल टिप भी दूंगा। अगर आपके मैरिड लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है और डाइवोर्स जैसी स्थिति आ रही है तो आपको क्या करना है, एक बांसुरी लेनी है। नॉर्मली जो लकड़ी की बांस से बनी हुई बांसुरी आती है, और उस बांसुरी पर एक मोर पंख लगाना है और उसको घर की नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन पर किसी भी सेलो टेप से उसको चिपका दीजिए और नियमित रूप से वहां पर फाइव अमांगलम कीजिए, पांच चीजें चढ़ाइए, वहां पर दिया जलाइए, उसके पास में रोज धूप कीजिए, उसके पास में थोड़ा सा तिलक लगाइए, साथ के साथ में वहां पर एक फूल चढ़ाइए और कुछ भी खाने की चीज का भोग लगाकर उसे खुद ही खा लीजिए। चाहे आप उसमें कैंडी का भोग लगा दें, चाहे आप चॉकलेट का किसी का भोग लगा दें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी वास्तु की बात Kamal NandLal के साथ में। तब तक अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड Kamal NandLal को इजाजत दीजिए। नमस्कार।